हेलो एवरीवन, नमस्ते, मैं Shweta, welcome back to my channel connect with Shukla. I hope you are doing very well. आज रक्षाबंधन है, सो हैप्पी रक्षाबंधन। सभी भाई बहनों की जोड़ी सलामत रहे, सब खुश रहें और बहुत अच्छे से फेस्टिवल एंजॉय करें। और जो फेस्टिवल का डे होता है ना, उस टाइम पर अगर आप व्लॉग कर रहे हो तो बहुत ही बड़ी बात होती है कि सब चीज़ें कवर करो, क्योंकि इतना काम होता है, इतना होच-पोच होता है कि कैमरा उठाने का टाइम ही नहीं रहता और पता ही नहीं चलता हमें क्या क्या शूट करना है। बट फिर भी मैं बहुत कुछ शूट करूँगी, आगे आप वीडियो में देखना, आपको बहुत अच्छा लगने वाला है। और एक चीज़ मैं इस पर बहुत ज़रूर बोलूँगी रक्षाबंधन पर कि बहुत लोग होते हैं जो कोरियर कर देते हैं, किसी किसी की इमरजेंसी होती है या फिर दूर होते हैं, बट कुछ लोग ऐसे भी कोरियर कर देते हैं। तो आप जितना पॉसिबल हो सके अपने भाई की कलाई पर राखी बांधें, वो बहुत ही अच्छा लगता है, उसकी बात ही अलग होती है और उससे एक बॉन्ड भी स्ट्रॉन्ग होता है। तो जितना पॉसिबल हो ना आप साथ में ये वाला फेस्टिवल एंजॉय करें तो बहुत अच्छा लगता है। इमरजेंसी है तो वो बात अलग है, तब तो कर ही नहीं सकते, बट अगर कोई भी आपकी इमरजेंसी नहीं है तो आप खुद चले जाएं, अपने भाई को बुला लें, बट राखी साथ में ही सेलिब्रेट करें। तो मैं भी बड़ा टाइम निकाल के इस वीडियो का इंट्रो शूट करने आई हूँ। अब जल्दी से आप आगे की वीडियो देखो, हमने ये फेस्टिवल कैसे कैसे एंजॉय किया है और आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो चलिए देखिए।
सो रूम देखकर तो आप समझ ही गए होंगे कि मेरा ससुराल वाला घर है। तो यस, यहाँ पर मेरी सिस्टर इन लॉ आई थी हमारे राखी बांधने के लिए और वो उस टाइम पर बहुत ज़्यादा बिज़ी थी, बट फिर भी वो टाइम निकाल कर थोड़ी देर के लिए आई और बहुत अच्छा लगता है ऐसे जब आप अपने बिज़ी शेड्यूल से भी निकल कर और किसी के लिए जाते हैं और उनको अच्छा फील कराते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने उनको पर्सनली भी thank you बोल दिया था, अभी वीडियो में भी thank you बोल देती हूँ। Thank you so much दीदी इस वाले मोमेंट में चार चाँद लगाने के लिए, क्योंकि जब आप आ जाते हो तभी रौनक हो जाती है। तो देखिए ये वाला जो फेस्टिवल होता है इसमें लड़की को अपनी ससुराल में भी बंधवानी होती है, फिर मायके में भी भाई को बांधनी होती है, फिर मायके से भाभी को भी जाना होता है। तो सब लोग इधर उधर भागते रहते हैं, भागते रहते हैं, तो बहुत स्पीड में ये वाला फेस्टिवल सेलिब्रेट होता है। तो कभी-कभी टाइम भी नहीं होता है कि सब जगह जाना पॉसिबल नहीं होता है, तो कैसे ना कैसे करके अगर आप लोग सब मैनेज कर लो तो वो बहुत ही अच्छी बात होती है। और हाँ, इस वीडियो से पहले जो मैंने वीडियो डाली थी उस पर कमेंट आया था कि आपकी वीडियो बहुत अच्छी होती है, बट अगर आप अपनी वीडियो में रेसिपी भी इंक्लूड करें तो और अच्छा लगेगा। तो मैंने सोचा था कि रक्षाबंधन पर जो भी मैं लंच प्रिपेयर करूँगी वो आप सबके साथ शेयर करूँगी, बट रक्षाबंधन पर तो पॉसिबल हो नहीं पाया, मैं बहुत ही अच्छे से वो सब चीज़ें शूट नहीं कर पाई, बट नेक्स्ट किसी फेस्टिवल पर पक्का मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो यहाँ पर दीदी ने राखी बांध दी है, उसके बाद हमने लंच किया, थोड़ी सी बातें की और उसके बाद वो चली गई थी।
अब मैं आ गई थी अपने मैके में और मैं यहाँ पर बांध रही हूँ अपनी मौसी के बेटे की राखी। तो हमेशा से मैं उसकी राखी बांधती हुई आई हूँ, तो यहाँ पर मैं उसकी राखी बांध रही हूँ। तो मैंने तिलक लगा दिया, राखी बांध दी और बहुत अच्छे से सेलिब्रेट किया। अब उसके बाद हम निकल गए थे दीदी की ससुराल, जो मेरी बड़ी सिस्टर है, वहाँ पर हमने अपना राखी का फेस्टिवल सेलिब्रेट किया। तो यहाँ पर हमारे छोटे-छोटे से ये बच्चे राखी बांध रहे हैं एक दूसरे के, और अब इनको बिल्कुल भी नहीं बताना पड़ता कि पहले आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। बहुत ही अच्छे से ये खुद से कर लेते हैं। और यहाँ पर तराशा एकदम एक्सपर्ट हो गई हैं, उनको भी कुछ बताने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो भगवान इन बच्चों को हमेशा खुश रखे, ऐसे ही इनका प्यार बना रहे। और जब ये साथ में होते हैं तो इनको कोई नहीं चाहिए होता, इनको बस भैया और बहन ही चाहिए होती हैं। और यहाँ पर तराशा ने देखो पहले ही अपने <laughs> लेग्स आगे कर दिए हैं कि भैया मेरे पैर छू, और उसने खुद ने भी छू लिए थे। फिर उसको बताया कि नहीं आपको नहीं छूने हैं, भैया को छूने, तो प्रॉपर फिर आशीर्वाद दिया जा रहा है। अब यहाँ पर दीदी भैया भाभी के राखी बांध रही हैं और हम इस बार अपने मायके में क्यों नहीं सेलिब्रेट कर रहे हैं, दीदी की ससुराल में क्यों कर रहे हैं, वो रीज़न मैं आपको बताती हूँ। दीदी की थोड़ी तबीयत ख़राब हो गई थी, उनके गले में प्रॉब्लम हो गई थी, तो वो नहीं आ पाई थी और मम्मी ने भी उनको मना कर दिया था कि आप ट्रैवलिंग मत करो, ट्रैवलिंग अवॉइड करो, क्योंकि फिर वो डस्ट वगैरह से और ज़्यादा एलर्जी हो जाएगी। तो उनको बोलने में भी थोड़ी सी दिक्कत हो रही थी। तो हम हमेशा साथ में ही ये फेस्टिवल सेलिब्रेट करते हैं, तो हमारा बिल्कुल मन नहीं लग रहा था दीदी के बिना घर पर। तो हमने प्लान किया कि इस बार अगर वो नहीं आ रही हैं तो हम सब मिलकर उनके पास चलते हैं, उनको सरप्राइज़ देते हैं। तो इसीलिए हम सबने प्लान किया कि हम उनके पास जाते हैं, उनको भी अच्छा लगेगा। और उनको बिल्कुल आइडिया नहीं था कि हम लोग आएंगे, उनको लगा था कि बस भैया ही अकेले आएंगे और राखी बंधवाएंगे। तो हमने जब उनको सरप्राइज़ दिया तो उनको बहुत ही यहाँ पर अच्छा लगा, वो एकदम खुश हो गई थी और हमें भी फिर बहुत अच्छा लगा। वहाँ पर हम भी सेट थे, यहाँ पर दीदी भी रहती, जब हम मिलकर इकट्ठे अब सेलिब्रेट कर रहे हैं तो सब लोग खुश हो गए। तो हमने बहुत अच्छे से एक साथ सेलिब्रेट किया। तो अभी आप दीदी को देखकर बिल्कुल अंदाज़ा नहीं लगा सकते हो कि उनको कोई प्रॉब्लम भी है, क्योंकि जब अपने आ जाते हैं ना तो उस खुशी के आगे फिर आपको कोई भी दुख हो वो नहीं दिखाई देता है और आपके अंदर एक अलग सी एनर्जी आ जाती है। तो सेम दीदी के साथ भी वही हो रहा है। हालांकि मम्मी ने उनको काम तो कुछ भी नहीं करने दिया था कि बस आप अपना फेस्टिवल एंजॉय करो और उसके बाद रेस्ट करो। इंस्टाग्राम पर मैंने बहुत ही प्यारी प्यारी फ़ोटोज़ डाली हैं और रील्स भी डाली हैं, यूट्यूब के शॉर्ट्स में भी मैंने रील्स डाली हैं। अगर आपने इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पर जाकर फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पर आपको बहुत ही प्यारी प्यारी अपडेट्स और पिक्चर्स देखने के लिए मिलती रहेंगी।
और अब आया था मेरा नंबर भैया की राखी बांधने के लिए। तो यहाँ पर जब मैं भैया को मिठाई खिला रही थी तो उन्होंने बोला कि पहले राखी तो बांधो, उसके बाद फिर मिठाई खिलाना। तो सब लोग हंसने लगे कि ये बचपन में भी ऐसे ही करती थी, क्योंकि बचपन में ना मुझे याद ही नहीं रहता था कि मैं लेफ़्ट हैंड पर राखी बांधूँ या फिर राइट हैंड पर राखी बांधूँ, और मुझे बड़ा कन्फ्यूज़न रहता था कि कौन से हैंड पर राखी बनती है। और सेम जब नोटते रखते हैं ना तब भी मुझे बड़ा कन्फ्यूज़न रहता था। तो यहाँ पर वही सारी बातें याद करके सब लोग हंस रहे हैं। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर आप लव्य को देख रहे हैं, वो बिल्कुल नहीं हंस रहा है, बिल्कुल भी खुश नहीं है, क्योंकि उसका पूरा ध्यान है कि मैं भव्य भैया और तराशा के साथ खेलूं, क्योंकि वो सामने खेल रहे थे और वो बस लग रहा था कि बुआ जी हो गया मैं चला जाऊं। तो मैं यही बोल रही थी कि दीदी जब आप बांधते हो तभी आराम से बैठ जाता है, बट मेरे टाइम पर ये जाने लग जाता है, तो नेक्स्ट टाइम से मैं पहले बांधा करूँगी। तो यहाँ पर उसको लग रहा था कि बस बुआ जी कब पूरा करेंगे, और मैं यहाँ पर उसको हंसाने की पूरी कोशिश कर रही थी, बट नहीं, बच्चों को तो बच्चे ही चाहिए, वो तभी खुश होते हैं। तो यहाँ पर मेरी राखी भी बन चुकी थी, हम सबने कडल किया और उसके बाद फिर मैंने लव्य को फ्री कर दिया कि अब आप जाओ और आराम से खेलो और इन्जॉय करो। उसके बाद वो बहुत ज़्यादा हैप्पी हो गया था। और यहाँ पर हम अपने पापा जी की राखी बांध रहे हैं, बुआ जी भी आती हैं बांधने के लिए, बट हम भी उनकी राखी बांधते हैं, क्योंकि ये फेस्टिवल ऐसा नहीं है कि भाई बहन का ही है, ये एक ऐसा फेस्टिवल है कि जो आपकी रक्षा करता है, ये उसके लिए है। तो सबसे बड़ी रक्षक तो हमारे फादर ही हमारे लिए होते हैं। अब इसके बाद भैया मुझे लेकर आए थे मूवी दिखाने के लिए स्त्री टू, और यहाँ पर ब्रदर सिस्टर टाइम होने वाला है। उन्होंने बोला था कि चलो थोड़ा सा टाइम है तो मूवी देख कर आते हैं, तो हम दोनों चले गए थे। बट यहाँ पर भी हम दीदी को मिस कर रहे थे, अगर उनकी तबीयत ठीक होती तो फिर हम उनको भी लेकर जाते, बट यहाँ पर बस हम दोनों ही हैं और दोनों बच्चे हैं। तो मुझे तो सीरियसली ये मूवी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी, बहुत ही कॉमेडी है, काफ़ी हंसी आई। और मैं यहाँ पर बच्चों से पूछ रही थी तो त्राशा बोल रही थी मम्मा मुझे तो थोड़ा-थोड़ा डर लग रहा था। और हमारा ये स्ट्रॉन्ग बॉय है, इसको बिल्कुल भी डर नहीं लगा, इसने बहुत अच्छे से इंजॉय किया। तो आप भी जाकर देखो, आपको भी अच्छा लगेगा। और यहाँ पर उसके बाद हम मूवी फिनिश करके बाहर निकल आए हैं। तो यहाँ पर मैं भैया को thank you बोल रही थी कि thank you so much भैया, आपने मेरे साथ टाइम स्पेंड किया, मुझे इतना अच्छा सरप्राइज़ दिया। और जब हम घर पर आए तो हमने देखा यहाँ पर मेरी जो दूसरी मौसी हैं उनके बच्चे आए हुए थे, और फिर उन सबने राखी वगैरह सब अच्छे से बांधी। और यहाँ पर मैं बोल रही थी कि आप बेटा हाय करो, फिर उसके बाद आप वीडियो में देखना, आप वीडियो में आओगे तो वो बहुत अच्छे से हाय बोल रहा था। और बस अब दीदी को यहाँ पर बाय बाय करते हैं, तो दीदी आप सबको यहाँ पर बाय बोल रही हैं। और अब हम निकल गए थे फिर से अपनी ससुराल की तरफ। तो ये मेरी बुआ सास हैं और यहाँ पर वो पापा जी के, मम्मी जी के, हमारे सबके राखी बांधेंगी। और इससे पहले मम्मी जी भी अपने मायके गई थी, उन्होंने भी अपने भाई के राखी बांधी थी और उसके बाद फिर वो यहाँ पर आ गई थी।
तो फिर सबने साथ में फिर से सेलिब्रेट किया। और इस टाइम पर आकर इतनी ज़्यादा थकान हो गई थी क्योंकि इस बार ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा हो गई थी तो बहुत थकान हो गई थी। बट सबसे जब मिलते हैं ना तो वो थकान दूर हो जाती है। और कब से हम वेट करते हैं कि रक्षाबंधन आने वाली है, रक्षाबंधन आने वाली है और एकदम से आती है और चली जाती है, पता भी नहीं लगता है। तो फेस्टिवल ऐसे ही होते हैं कि अपनों के साथ के बिल्कुल पता ही नहीं चलता है। तो इस व्लॉग में मैं ये तो नहीं बोलूँगी कि बहुत कुछ है, बट हाँ मेरे दिल के बहुत करीब है ये व्लॉग क्योंकि मेरे अपने हैं इसमें और मुझे हर एक मोमेंट कैप्चर करना बहुत ज़्यादा पसंद है। तो ये मेरे लिए भी एक मेमोरी होती है, मुझे भी अच्छा लगता है। और मैं आप सबसे भी बोलूँगी कि छोटी-छोटी वीडियोस रील के थ्रू अगर आप किसी भी मोमेंट को कैप्चर कर सकते हो तो ज़रूर कीजिए, क्योंकि जब हम कभी खाली बैठे होते हैं या फिर हमारा मन नहीं लगता, हम सैड होते हैं तो हमें अपने ही स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। तो जब कभी हम वो वीडियो खोल कर देखते हैं तो हमें बहुत ही अच्छा लगता है। आजकल रिश्तों की बहुत कमी है, आजकल सब एक झटकों में अपने रिश्तों को तोड़ देते हैं, बट नहीं, कुछ ऐसे रिश्ते होते हैं, कुछ इतने अच्छे रिश्ते होते हैं कि उनको संजो के रखना चाहिए, उनको प्यार से रहना चाहिए। अगर आपको झुकना भी पड़े तो झुक जाइए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इस दुनिया में सिर्फ रिश्ते और प्यार ही होता है, बाकी कुछ नहीं होता है। तो बस इसी के साथ आ, मैं इस वीडियो का यहीं पर एंड करती हूँ। जो भी चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
सो फाइनली अब इस वीडियो का यहीं पर एंड करते हैं और मिलते हैं आपसे एक और अच्छी सी प्यारी सी वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, take care,
Bye.
and happy Rakshabandhan. से।
Happy Rakshabandhan.